काईट माश्टर से, जो की काईट काटने में माहिर होते हैं और यह देख सकते हैं फ्रेंट्ज यह काईट माश्टर है और इन 군 Bileck वाली पतंग ऐभ चलिए देखते हैं अब मैं आपको बताता हूँ कैसे यह पतंग काटते हैं एक तेज खैंच करके काट दिया है तेखा आपने में बताया आपको जैसे video start किया था उसे समें मैंने बहुल दिया था कि कि यह वाला पीज कैसा रहगा हैं तो अब देख सकते हैं यहाँ पर जो काइट मास्टर है जिसे मैंने काइट मास्टर का जर्दा दे रखा है यह आ गए है और देखते ने आल नहीं काट्पते हैं यह तर पर देखिए आ यह नीची की तरफ खेंचरे ने है पी अब T से नीची की तरफ खंच करने वाला है और कापे इंटरेस्टिंग रहने वाला है और यहां पर कुछी टाइम बाद में यहुद से आपर इन्हों ने पतंग को धर द दिया है और फोड़ा मुझे आपको एक अच्छा तो यहां पर इंट्रेस्टिंग व्लोग होने वाला है कापी अच्छी फाइटिंग होने वाली है तो यहां पर इस वाली काइट मास्टर की है जो की पतंग काटने में कापी माहिर है हुद सकते हैं इक बार फिसे यहां पर यह इंकिन को फॉलो कर सकते हैं तो यह देख सकते है यहां पर पिछे को पतंग को नी शेक अब डबा दिया और यह देख सकते हैं kung तैंसे हैं और देखने को अभी नाकाम हो चुके है यापश स्चे को नहीं काट पाई रहे है। करने हैं यह था कि पतंग जोटी रहाए जाना पतंग लंबी देना चाहिए था इसलीए थोड़ी दूर है और उसके पास इस पेस है ऐच्छ बात य्या धिया कि उनके पास पयसेश कितने भी पतंग कि ये उड़ाए रहे हैं डियो को फालो पाइगा यहां पर बस यहां पर लेट कर लेते हैं तो यहां पर थोड़ा वेट करना पड़ेगा क्योंकि फ्रेंश यहां पर देख सकते हैं पतवत नहीं हो पाएगा तब तक पतंग नहीं कट पाएगी ठीक ना तो यह जो भाई और पतंग को उड़ा दिये हैं चलो यहां पर अच्छी पतंग आज दिखने को मिलेगी मुझे लगता है कि अपकी बास नहीं बचपाएगी वह पतंग और आखिरकार और उस पतंग को यहाँ पर काटी दिया है जूम करके मैं नद्धिक से आपको दिखाने की कोशिज करूँ कि अपकी बाहर इन्होंने कामियाभी आसिर कर लिया है कापी अच्छे तरीके से सैटलमेंट हो चुका था पतंगो का रबैस यहाँ पर इन्होंने इसा राखिया नीचे की तरह और अपनी फुल खैश दिखाई और उस पतंग को यहाँ पर काट दिया तो फ्रेंच इंट्रेस्टिंग लोग आपको कैसा लागा मुझे कमेंट बॉक्स में बताना आयासा ही कायट फाइटिंग से रिल्टेट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेश करना ना बूलना थेंक्यू